हेलो दोस्तों, Devotion Institute में आपका स्वागत है। एवरेज औसत का चौथा और बहुत इंपॉर्टेंट सेशन। देखिए ध्यान दीजिएगा, यहां पर लिखा हुआ है बेसिक कॉन्सेप्ट। अगर मैं बात करूं एवरेज के बारे में तो दिखने में सुनने में यह चैप्टर आसान लगता है, आसान है भी, लेकिन इसका गणित में बहुत बड़ा योगदान है। अगर आप डेटा इंटरप्रिटेशन की बात करें तो वहां पर एवरेज का बहुत बहुत बड़ा रोल है। बहुत सारी बातें हैं, अगर वो अधूरी रह जाएं तो दिक्कत है। मैं कोशिश करूंगा आज के सेशन में इस बेसिक पार्ट को हम कंप्लीट करेंगे। अगले सेशन से हम मॉडरेट पार्ट पर आएंगे और फिर हम टफ से टफ की तरफ चलेंगे। और जैसा मैंने कहा कि सेशन का एंड हमेशा हम करेंगे पीवाईक्यू और वेरी वेरी टफ क्वेश्चंस के साथ। चलिए काम को आगे बढ़ाते हैं। प्रश्न संख्या 12, एक बहुत जरूरी बात आज के प्रश्नों के बारे में ध्यान दीजिएगा। देखो अभी लगातार छह प्रश्न, लगातार छह प्रश्न सिर्फ एक कॉन्सेप्ट के हैं जो एवरेज के सबसे बढ़िया कॉन्सेप्ट में से एक है। क्या? जरा ध्यान दीजिएगा। एक समूह है, एक ग्रुप है जिसमें कुछ लोग हैं, 10, 15, 20, 100, 200, कितने लोग भी हो सकते हैं। पहले बात थियरी सुनिएगा, आपको बहुत मजा आएगा। और ज्यादातर प्रश्नों में ये जो छह, छह प्रश्न मैं लूंगा, छह तरह के, उनमें से कोई ना कोई एक अक्सर आ जाता है। लेकिन अगर आप छह को कोरिलेट करेंगे, आपस में एक साथ लेकर चलेंगे तो सीखना आसान होगा और मजा आएगा। देखिए जरा ध्यान से सुनिएगा। एक ग्रुप है, एक समूह है, मान लीजिए 25 स्टूडेंट्स का। इस समूह में क्या हो सकता है? इस समूह में छह काम हो सकते हैं। छह काम। पहला, इस समूह में कुछ लोग जुड़ जाते हैं, एक स्टूडेंट नया आता है, दो स्टूडेंट नया आता है, कुछ ज्यादा लोग नए आते हैं, यानी कुछ लोगों के आने पर इस पूरे समूह यानी कि ग्रुप का एवरेज बढ़ जाता है। तो आने वाले व्यक्ति या व्यक्तियों की एज या जो भी चीज हो, वेट भी हो सकता है, लंबाई भी हो सकती है, मार्क्स भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, वो पूछा जाता है। तो पहला केस क्या हुआ? एक ग्रुप में एक व्यक्ति या ज्यादा लोगों के आने पर औसत का बढ़ना। दूसरा केस, उसी समूह में, देखो रटो मत, समझकर चलो कहानी की तरह से। दूसरा केस, उसी समूह में एक व्यक्ति या ज्यादा व्यक्तियों के आने पर औसत का घट जाना। तीसरा केस, ये तो आने पर हुआ, जा भी तो सकते हैं। एक समूह में 25 लोग हैं, उसमें से 1, 2, 3 या ज्यादा लोग छोड़कर चले जाते हैं, और जो छोड़कर चले गए उनकी वजह से जो ग्रुप है उसका औसत बढ़ जाना। चौथा केस, यही सेम काम, कुछ लोग छोड़कर जाएंगे लेकिन अब औसत को बढ़ाएंगे नहीं बल्कि औसत को गिरा देंगे। पांचवा केस, मैंने पहला क्या बोला, किसी के आने पर या ज्यादा के आने पर औसत का बढ़ना, आने पर औसत का गिरना, जाने पर औसत का बढ़ना, जाने पर औसत का गिरना। और पांचवा केस, दोनों काम हो सकते हैं, दो स्टूडेंट छोड़कर चले जाएं और चार स्टूडेंट नए आ जाएं, यानी कि समूह में कुछ लोग जा रहे हैं, साइमल्टेनियसली कुछ लोग आ भी रहे हैं, और ऐसा होने पर औसत का बढ़ना। और छठा और आखिरी केस, सेम काम, कुछ लोग छोड़कर जा रहे हैं और बदले में कुछ लोग आ भी रहे हैं, और ऐसा होने पर औसत का गिरना। छह केस हैं, प्रश्न संख्या 12 से लेकर 12, 13, 14, 15, 16 और 17। जानबूझकर मैंने छह प्रश्न लिए हैं, आप ध्यान से सुनिएगा, आपको मजा आएगा। और अब फिर उससे रिलेटेड दुनिया भर के सवाल होंगे, जैसे किसी ने 70 इनिंग्स की और उसका एवरेज ये चल रहा है, और दो और इनिंग्स खेलने के बाद एवरेज इतना होता है, या पीछे जा सकते हैं। ये अभी मैंने क्या कहा कि ये बेसिक सवाल चल रहे हैं, और अगले सेशन से आपके मॉडरेट और थोड़े और बेटर सवाल आएंगे, फिर टफ पर जाएंगे। लेकिन मैं आपको ये बार-बार कहना चाहता हूं, इसका यह मतलब नहीं है कि इस वीडियो को अपन छोड़ दें, क्योंकि अगर यह समझ में नहीं आया तो फिर अगले वाले भी समझ में नहीं आएंगे। एक जरूरी बात और प्लीज, ये चौथा सेशन है, अगर आपने तीन सेशन नहीं देखे तो इसको बंद कर सकते हैं, कोई फायदा नहीं होगा, मेरी बातें समझ में नहीं आएंगी। हम लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं तो आपको भी कोशिश करनी चाहिए कि आप भी साथ के साथ इसमें बने रहें, यानी सीक्वेंस में देखें, अपनी नोटबुक्स रखें, एक एक चीज को नोट करें, रिवाइज करें। सवाल पर आइएगा, प्रश्न संख्या 12। मैंने आपको एक चीज सिखाने की कोशिश की औसत में, क्या सिखाने की कोशिश की? सम डिवाइडेड बाय एन, ये हमें नहीं चाहिए। जो राशियों का टोटल करके वो कितनी राशियां उससे डिवाइड करें, ये औसत निकालना तो बात करें ट्रेडिशनल तरीका है। हम तो चाहते हैं कि 95% प्रश्नों में टोटल करने की जरूरत ना पड़े और सिर्फ एडजस्टमेंट से काम चल जाए। और अगर आपने पिछले तीन सेशंस देखे तो आपने देखे मैंने एक भी प्रश्न में टोटल नहीं करवाया, और अगर मैं 100 प्रश्न करवाऊंगा तो 95 और 98 तक प्रश्नों में कहीं भी टोटल नहीं आएगा, कोई दूसरी गली निकालेंगे हम एडजस्टमेंट की और आंसर निकाल लेंगे। प्रश्न देखो क्या है, एक कक्षा के 10 छात्रों की औसत आयु, ये आज के सेशन तक डेटा मैं इजी ले रहा हूं, अगले सेशन से मेरा डेटा टफ आने लगेगा, क्योंकि मैंने पहले भी बोला कि कॉन्सेप्ट के लिए अपन डेटा आसान यूज करेंगे। 10 स्टूडेंट की औसत आयु 20 वर्ष है, एक छात्रा के शामिल होने से कक्षा की औसत आयु 21 वर्ष हो जाती है, तो शामिल होने वाले जो स्टूडेंट है उसकी एज क्या होनी चाहिए? बहुत आसान सा प्रश्न। एक बार आप मेरे कहने से एक बार आप मेरे कहने से इस सिचुएशन को प्रिज्यूम कर सकते हैं, विजुअलाइज कर सकते हैं। कैसे? आप ये मान लीजिए कि आप एक क्लास के अंदर है और उसमें दस स्टूडेंट्स हैं। सपोज अपन विजुअलाइज करेंगे, चीजें अच्छी सीखने में आएंगी। तो दस स्टूडेंट्स हैं, कितने स्टूडेंट्स हैं? दस, दस छात्र हैं, टेन स्टूडेंट्स, और उनका एवरेज कितना है? ट्वेंटी इयर्स, बीस वर्ष उनका क्या है बताइए, औसत उम्र, एवरेज एज। अब ध्यान, ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, यह पहला केस है, इसमें क्या हुआ ध्यान से सुनो। एक नया स्टूडेंट शामिल हुआ, एक नया स्टूडेंट शामिल हुआ तो मुझे एक बात बताइए, उस नए स्टूडेंट की वजह से क्या हुआ? अब क्लास में कोई पूछे कि कितने बच्चे हैं तो आप क्या बोलेंगे? इलेवन स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि आपको मालूम है एवरेज की चाबी क्या है, इक्वालिटी, बराबरी, समानता। अब इसने कहा एक के शामिल होते ही जो एवरेज एज है वो 21 इयर्स हो गई है। अब आप समझिए मेरी बात को, ये इस अकेले की किस साल नहीं हुई, जो आ रहा है उसकी नहीं हुई, क्लास की हो गई। और क्लास का मतलब क्या है? पूरे 11 बच्चों की, पूरे की पूरे 11 बच्चों की। मैं आपको चाहूं तो सूत्र भी दे सकता हूं, फॉर्मूले की भरमार लगा सकता हूं, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको इस चैप्टर में एक भी फॉर्मूला ना दूं, सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट सिखा करके एडजस्टमेंट करना सिखाऊं, वरना आपको याद रखना पड़ेगा कब क्या फॉर्मूले का इस्तेमाल करना। इधर देखो, थोड़ा मेरे साथ सोचना क्या हो रहा है। एक बार इस सवाल को छोड़ सकते हैं पंद्रह सेकंड के लिए, तीस सेकंड के लिए, मेरी बात सुनो ध्यान से। देखो सुनो, पांच दोस्त हैं, कितने दोस्त हैं? पांच दोस्त। ये पांचों दोस्त क्या बोलते हैं कि साहब हमारी औसत इनकम पांच लाख रुपए महीना है। पांच दोस्त हैं और औसत इनकम कितनी है? पांच लाख रुपया महीना। अब क्या हुआ, इनका एक दोस्त और है, उसका ट्रांसफर हो गया इन्हीं के शहर में, वो भी इनके रूम में ही साथ में पार्टनर बन गया। अब ये छहों साथ में रहते हैं। अब उसके छठे के आते ही ये अभी भी पांच लाख रुपए महीना कमाते हैं पांचों, पांच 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 और पांच। लेकिन जैसे ही वो छठा आया तो छठे के आते ही अब इन्होंने कहा कि हमारी औसत इनकम बढ़कर तो सात लाख रुपए महीना हो गई, सात लाख रुपए महीना हो गई। तो यानी कि अब ये पांच लोग नहीं बल्कि क्या बताओ छह लोग हैं। तो छह लोग हैं और सबको सात सात लाख मिला। तो क्या हुआ कि जो आने वाला है छठा दोस्त, वो औसत में बराबरी रखेगा इनसे, तो सात लाख रुपए तो वो अपने लिए कमाता है, और बाकी के जो पांच दोस्त हैं वो एक्चुअल में तो पांच पांच लाख कमाते हैं, लेकिन उनका भी औसत दो दो लाख बढ़ गया। यानी पांच दोस्तों के लिए उसने एक्स्ट्रा दस लाख कमाए ताकि उनका औसत बने, तो दस लाख तो उनके लिए और सात लाख खुद के लिए। यानी कि जो नया दोस्त है उसकी आय सत्रह लाख रुपया महीना है, जबकि उन पुरानों की आय कितनी है? पांच लाख रुपया महीना है। मेरी बात आप समझ पा रहे, क्योंकि नए ग्रुप में छह लोग हैं और औसत का मतलब है समानता, तो छहों में बराबरी होगी। इधर क्या होगा जरा देखो, ये जो नया स्टूडेंट है, न्यू स्टूडेंट, समझना जरा मेरी बात को, ये जो न्यू स्टूडेंट है इसकी उम्र कितनी होनी चाहिए? आप मुझे एक बात बताइए, ध्यान से समझिएगा कि नया जो स्टूडेंट है उसके आने के बाद इस क्लास में बच्चे कितने हैं? इस क्लास में बच्चे हैं ग्यारह। तो आप देखिए हर बच्चे की उम्र कितनी है, इक्कीस इक्कीस साल। तो ये जो ग्यारहवां स्टूडेंट है, इलेवेंथ स्टूडेंट है, ये इक्कीस वर्ष तो ये खुद के लिए रखा हुआ है, क्योंकि औसत का मतलब बराबरी, तो इक्कीस साल तो इसको खुद के लिए रखने पड़ेंगे। और साथ में आप देखो पुराने कितने बच्चे हैं, दस। ये दस बच्चे भी क्या महसूस करते हैं कि हम भी बीस बीस के नहीं बल्कि इक्कीस इक्कीस के हो गए, तो फिर क्या होगा? ये जो एक स्टूडेंट नया आया, ये इक्कीस तो खुद के लिए लाया, <clears throat> इक्कीस तो खुद के लिए लाया, और जो दस बच्चे पुराने थे उनके लिए भी एक एक एक्स्ट्रा लेकर आया। तो कितना एक्स्ट्रा लेकर आया? दस। यानी कि जो नया स्टूडेंट आ रहा है उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए? इकतीस वर्ष, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। क्या मेरी बात आप समझ पा रहे हैं? एक और छोटी सी बात जरा देखिए, एग्जाम में करने का सही तरीका तो यही है, लेकिन अगर कोई स्टूडेंट कभी कंफ्यूज हो जाए तो मैं आपको कॉन्सेप्ट के लिए और कॉन्फिडेंस के लिए गलत तरीका भी बताता हूं। जरा देखो, एक बात बताइए मेरे को, यहां हम बात करें कि जो ओल्ड ग्रुप है, जो ओल्ड ग्रुप है यानी कि नए व्यक्ति के शामिल होने से पहले उसमें कितने स्टूडेंट्स थे? दस लोग थे, है ना। ओल्ड ग्रुप जो है इसकी अगर मैं टोटल एज की बात करूं, अगर मैं ओल्ड ग्रुप के टोटल एज की बात करूं तो दस स्टूडेंट थे और इनकी बीस वर्ष औसत उम्र थी, तो दस लोगों की टोटल उम्र कितनी थी बताइए? दो सौ साल। कितनी? दो सौ साल। और ये जो न्यू ग्रुप है, जो न्यू ग्रुप है इसमें कितने लोग हैं बताइए? ग्यारह लोग हैं, क्योंकि इसमें एक नया भी तो शामिल हो गया। इनकी अगर मैं टोटल एज की बात करूं तो ग्यारह लोग हैं और इक्कीस के हिसाब से अगर मैं बात करूं तो दो सौ इकतीस वर्ष है। इक्कीस मल्टीप्लाई ग्यारह, दो सौ इकतीस वर्ष है इनकी टोटल एज। तो जरा देखो टोटल एज कितने लोगों की? दस की। तो दस लोग थे पुराने, तब तक टोटल दो सौ होता था। जैसे एक नया आ गया तो टोटल दो सौ इकतीस होता है। तो दोनों का डिफरेंस कितना बताइए? इकतीस साल। और ये किसकी उम्र है? ये नए वाले की उम्र है, इलेवेंथ की। ये मैंने गलत तरीका क्यों बोला? क्योंकि मैं इसके सख्त खिलाफ हूं। टोटल कर लिया ना आपने। और मैं आपको बताऊं, अगर आपको कभी कोई कंफ्यूजन हो जाए, मान लो एग्जाम में या अपनी प्रैक्टिस के दौरान, तो ये तरीका तो हर प्रश्न में लग जाएगा। कोई व्यक्ति आ रहा हो चाहे व्यक्ति जा रहा हो, आप पुराने ग्रुप का टोटल कर लो, तो पुराने ग्रुप का टोटल कैसे आएगा?
पुराने लोगों की संख्या मल्टीप्लाई उनका औसत उम्र। नए ग्रुप का टोटल कैसे आएगा? नए लोगों की संख्या मल्टीप्लाई नया औसत, दोनों का अंतर क्या आएगा? आप खुद कॉमन सेंस लगाइए। अगर कोई आ रहा होगा तो नए ग्रुप का टोटल बड़ा आना चाहिए, क्योंकि जो आ रहा होगा वो कम से कम पैदा भी हुआ है तो जीरो का तो है, तो कम तो नहीं हो सकता। और कोई जा रहा होगा तो नए ग्रुप का टोटल कम आना चाहिए, क्योंकि कोई निकल गया। तो मैं बात करूं यहां पर इस तरह की बात है। और जो मैंने आपको अपना तरीका बताया वो तरीका आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस की जरूरत है, बाकी काम आसानी से होगा। आप तो सिर्फ ये देखिए कि 10 लोग थे तो उम्र इनकी 20-20 साल थी, जैसे ही एक नया आया तो उम्र 21 हो गई सबकी। तो जो 11वां बच्चा आया वो 21 साल तो खुद के लिए रखता है, समानता बराबरी, तो 21 साल तो खुद के लिए रखता है, लेकिन जो बाकी के 10 बच्चे थे पुराने उनका भी तो 20 से 21 हो गया, क्योंकि इसमें सब 21 21 21 21 के हो गए, तो उन पुराने बच्चों का भी क्या होगा, वो 10 एक्स्ट्रा लेकर आएगा, तो 21 प्लस 10 क्या होगा बताइए, 31 वर्ष इसकी उम्र होनी चाहिए। एक जरा एक छोटा सा एग्जाम्पल मेरे साथ और देखिएगा, ध्यान से देखो, ये प्रश्न में मैं प्रश्न जोड़ रहा हूं। जैसे देखो, एक क्रिकेटर है, क्रिकेटर क्रिकेटर बोलता है कि मेरी 20 इनिंग्स, 20 इनिंग्स यानी कि 20 पारियां मैंने खेली, और जो 20 पारियां खेली उसका औसत है 60 रन्स। ढंग से समझना मेरी बात को, एवरेज कितना है 60 रन्स, कितनी पारियों का, 20 पारियों का। और जैसे ही मैंने ट्वेंटी फर्स्ट इनिंग्स खेली, खेलते ही मेरा औसत हो गया 65 रन, औसत हो गया 65 रन। अब ये आप समझने की कोशिश कीजिए, क्या ये 65 रन किसका औसत है, पूरी 21 पारियों का। तो 21वीं पारी में कितने रन बनाए होंगे, 21वीं पारी में 65 रन तो बनाए होंगे 21वीं पारी के लिए, क्योंकि इक्कीस पारी, 21वीं पारी का भी औसत 65 आ रहा है, लेकिन जो पुरानी 20 पारियां हैं उनका भी तो 60 नहीं पैंसठ पैंसठ हो गया, तो यानी कि पुरानी 20 पारियों को भी 5-5 का फायदा मिल गया। तो 20 मल्टीप्लाई 5 कितना होता है, 100। यानी कि इसने इस पारी में कितने रन बनाए, 165 रन। क्या मेरी बात को आप समझ पा रहे हैं? तो इस पारी में रन बनेंगे 165। तो इस तरह से हम देख सकते हैं किसी के आने पर औसत का बढ़ना। यहां पर मैं आपको एक चीज जोड़ना चाहूंगा, यहां पर ऐसा भी हो सकता था, कैसा हो सकता था जरा देखना एक बार बोर्ड पर। ये 10 बच्चे हैं और इनकी औसत उम्र है 20 साल, इनकी औसत उम्र कितनी है, 20 साल। यहां पर 2 स्टूडेंट भी नहीं आ सकते थे। कितने लोग नहीं आ सकते थे? 2, 3, 5, एक नया ग्रुप भी आ सकता था। ढंग से समझिएगा, और मैं एक एक प्रश्न में चार चार शामिल करता हूं, तो आप कॉपीज को हमेशा खोल के रखो, नोट करो। और आज के सेशन में ये छह ही बातें मैं बताऊंगा आपको, पर छह जबरदस्त होंगी, बहुत इंपॉर्टेंट होंगी। इस सेशन में छह बात हम कंप्लीट करेंगे आज। देखो, आइए दो बच्चे नए आए, दो बच्चे नए आए और औसत हो गया 21 साल। अब एक बात बताइए, ओल्ड ग्रुप में लोग कितने हैं? 10, नए ग्रुप में लोग कितने हैं? 12। तो ये जो 12 दो बच्चे नए आए, जो दो न्यू स्टूडेंट्स हैं, आप मेरे को एक बात बताइए, ये दोनों 21 21 के तो होने ही चाहिए, क्योंकि अब जो 12 बच्चे हैं उन सब का औसत 21 21 है। तो जो दो नए बच्चे आए वो 21 21 तो अपने लिए रखते हैं, लेकिन अब ये जो 10 बच्चे पुराने थे इनका जो औसत बढ़ गया 20 से 21 हो गया, तो ये दो बच्चे मिलकर, दोनों मिलकर 10 साल एक्स्ट्रा लेकर आएंगे। तो अब जो दो नए आ रहे हैं उनकी उम्र कितनी है बताइए? टोटल 52 साल। तो जो दो नए आ रहे हैं उनकी औसत उम्र कितनी है बताइए? 26 साल औसत उम्र है कि नहीं? और कोई कह दे साहब इनमें से एक 30 का है तो दूसरा 22 का है, क्योंकि अब जो फर्क पड़ा वो एक की वजह से नहीं बल्कि दो की वजह से पड़ा। क्या मेरी बात को आप समझ पा रहे हैं? तो ये पहला केस था किसी के आने पर औसत का बढ़ना। एक आ सकता है, दो आ सकते हैं, पांच आ सकते हैं। अगला प्रश्न, इसमें क्या करेंगे? एक कक्षा के 10 छात्रों की औसत आयु 20 वर्ष है। मैंने जानबूझ के 10 छात्र और 20 वर्ष रखा ताकि एक ही डेटा में छहों में काम ले सकूं, ताकि आप उसमें आपस में अच्छा कंपैरिजन कर सकें। एक छात्रा के शामिल होने पर औसत आयु 19 वर्ष हो जाती है, तो शामिल होने वाले की उम्र पूछिए। अब देखो सेम प्रश्न है, क्या फर्क आ रहा है? 10 स्टूडेंट्स हैं और वही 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 20 साल इनकी औसत उम्र है। एक जना शामिल हो रहा है। पिछली बार क्या हो रहा था? एक के शामिल होने पर औसत बढ़ रहा था, इस बार एक के शामिल होने पर औसत गिर रहा है। तो जो शामिल हो रहा है उसकी उम्र कितनी है? अगर मैं यहां बात करूं, जरा ध्यान दीजिएगा सभी लोग, एक बात बताओ, आप वापस से विजुअलाइज करो, ये बीस ब-, 10 बच्चे हैं, इन 10 बच्चों में आप भी हो और इन 10 बच्चों की औसत उम्र 20 साल है। 20 20 20 20 20, सारे 20 है। एक जना जैसे ही क्लास में आया, बच्चे कितने हो गए? 11। पहले थे 10, अब हो गए 11। लेकिन जैसे ही वो आया, हमने क्या महसूस किया कि उसके आते ही हमारी सबकी औसत उम्र गिर गई। एक बात बताओ, हम सब मैच्योर हैं, सब एडल्ट हैं, अगर हमारी क्लास चल रही है और हमारी क्लास में सोच के देखो एक 2 साल का बच्चा आकर बैठ जाए तो काउंटिंग तो करवा लेगा वो 2 साल का बच्चा, लेकिन क्या अब हम सबको टोटल करके जितने लोग हैं उससे डिवाइड करेंगे तो क्या हमारा औसत गिर नहीं जाएगा? गिरेगा, क्योंकि आने वाला बहुत छोटी उम्र का है। जबकि हमारी इसी कक्षा में कोई 95 इयर्स के बुजुर्ग व्यक्ति आके बैठ जाए तो काउंटिंग तो बढ़ा देंगे, है ना, लेकिन औसत को भी बढ़ा देंगे। वो काउंटिंग तो एक बढ़ेगी बट औसत बहुत बढ़ जाएगा, क्योंकि हम लोग हैं 18, 20, 22, 24 के, है कि नहीं? हम लोग मतलब आपकी बात कर रहा हूं मैं, मैं आप मेरे को शामिल मत करो, लेकिन ठीक है, हम विजुअलाइज करते हैं तो काम आसान होता है। इधर देखो, जैसे ही ग्यारहवां आया तो सब उन्नीस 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 साल के हो गए। तो हुआ क्या, ग्यारहवें की उम्र कितनी है? अरे उन्नीस वर्ष, उन्नीस वर्ष तो इसकी खुद की हो रही है, लेकिन इसके आने की ढंग से सुनना, ये बहुत प्यारा कंसेप्ट है। इसके आने का इस, इसने क्या पनिशमेंट दिया इनको? इन्होंने इसने आने वाले ने कहा कि मेरे आते ही सब उन्नीस हो गए, तो मैं तो उन्नीस का हो ही गया, लेकिन जो मेरे पीछे दस लोग और थे इनकी भी बेचारों की उम्र बीस साल की जगह उन्नीस ही रह गई, यानी कि इसका दस साल, दस बच्चों के एक एक के हिसाब से दस साल भी इसकी वजह से कम हो गए, यानी कि ये उन्नीस साल का नहीं, उन्नीस में से भी दस साल कम, क्योंकि उन्नीस तो ये खुद के लिए लाया और ये उन्नीस बनाना के चक्कर में भी जो पुराने दस लोग थे उनका औसत एक एक गिरा दिया, तो उन्नीस माइनस दस यानी ये महज कितने साल का है बताइए? ये केवल और केवल नौ ही साल का है, नाइन इयर्स का। और अगर आप इसको दूसरे तरीके से देखना चाहें तो जरा देखिए, अगर मैं यहां बात करूं ओल्ड group, ओल्ड group में कितने हैं भाई? दस लोग। इनकी अगर मैं बात करूं टोटल एज, तो यहां पर वही बात है, दस मल्टीप्लाई बीस यानी कि दो सौ वर्ष, यानी क्या बताइए दो सौ वर्ष है। और जो न्यू group है, न्यू group, मैं आपको एक बात जरूर बोलना चाहता हूं हमेशा, आप ये चाहें दो चॉइस होती है, चार क्लास एवरेज खत्म, फटाफट करें, कोई अता पता नहीं है, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा नहीं होगा, बहुत अच्छा है तो बिल्कुल नहीं होगा। एवरेज दस क्लास बेसिक से जीरो लेवल, रूट लेवल, एक एक चीज को बारीकी से सीखे। अब चैलेंज करे एग्जामिनर को, पूछ तेरे को क्या पूछना है, एवरेज में जो पूछे उसकी जो मंशा हो वो पूछे और आंसर आएगा। अरे चार चैप्टर मत करो ना, दो करो, बट दो ऐसे करो जो मजा आ जाए, है ना। और मैं आपके कॉन्फिडेंस के लिए कई बार कहता हूं ताकि आपका मनोबल भी बढ़े। वो कैसे, आप Devotion का यूट्यूब चैनल पे जाइए और देखिए, मैंने एनटीपीसी में 82 क्लासेस maths की ली हुई है, रीजनिंग के पैंसठ सेशंस लिए हुए हैं। आप देखो कोई भी चैप्टर उठा के देखो कि उसमें किस सीक्वेंस में कराया, तो उससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा कि मैं किस सीक्वेंस में करा रहा हूं और कहां तक इसको लेकर जाऊंगा। मैं वहां तक लेके जाऊंगा जो आपके एग्जाम में आता है इसको ट्वेंटी परसेंट ज्यादा, लेकिन मेरा कराने का तरीका यह है कि मैं जीरो से शुरू करता हूं और क्लास का आउटपुट हंड्रेड परसेंट रहता है। अगर अपन कुछ एक्स्ट्रा बात करते भी हैं तो सिर्फ मोटिवेशन के लिए या आपका उत्साह बढ़ाने के लिए, जो कहीं ना कहीं आपको सिर्फ फायदा ही पहुंचाएगी। इधर देखो, न्यू group में ग्यारह लोग हैं, ग्यारह लोग हैं, बट औसत तो उन्नीस साल ही है, तो उन्नीस मल्टीप्लाई ग्यारह कितना होता है? दो सौ नौ साल। एक बात बताइए, इन ग्यारह लोगों में ऊपर वाले दस तो है ही ना, कोई गया तो है ही नहीं छोड़कर, तो दस लोगों का टोटल दो सौ, ग्यारह लोगों का टोटल दो सौ नौ, और दोनों का डिफरेंस कितना बताइए? नौ साल। तो ये नौ साल किसकी उम्र है? ये ग्यारहवें की उम्र है।
जो इलेवेंथ पर्सन आया उसकी उम्र कितनी है बताइए, उसकी उम्र कितनी है? उसकी उम्र है 9 वर्ष। लेकिन यह करने का सही तरीका नहीं है। सही तरीका यही है, एडजस्टमेंट वाला तरीका, कि आप विजुअलाइज करो, इन भाई साहब के आते ही, इन भाई साहब के आते ही सारे उन्नीस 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 साल के हो गए, 19 साल के हो गए। और एक बार में आपको बातें समझ में नहीं आएगी और कहीं कुछ फंस जाए, अटक जाए, तो ये खराब तरीका तो हमेशा ही है। ओल्ड ग्रुप का टोटल, नए ग्रुप का टोटल डिफरेंस आंसर आ जाएगा, लेकिन ये सही तरीका नहीं है। मैं चाहूंगा आप एडजस्टमेंट सही सीखो। तो जो 11वां व्यक्ति आया उसकी भी हक 19 साल है, लेकिन इसका 19 है, बट इस 19 के चक्कर में जो पुराने 10 थे वो भी 20 के 19 हो गए, तो उन 10 बच्चों का एक एक साल कहां चला गया, वो भी इसी ने एडजस्ट कर लिया। वरना आप सोचो ये 10 तो 20 20 के थे, अभी 10 19 के कहां रह गए, अभी 10 साल कहां चला गया। और ये 11वां भी आने के बाद 19 का ही बैठ रहा है एवरेज में, तो 19 तो खुद के लिए और उसके में 10 एडजस्ट इसने पुरानों के भी कर लिए, तो 19 माइनस 10 कितना होगा, 9 साल। जब आप इनको बार बार करेंगे, रिपीटेटिवली मोड में करेंगे, तभी मजा आएगा, है ना। करीब करीब अंदाजन मान के चलो 60-70 क्वेश्चन मैं आपको कराने वाला हूं एवरेज में। शुरू में टाइम ज्यादा लग रहा है, बाद में फिर फटाफट हो जाएंगे, बट 60-70 क्वेश्चन होने के बाद फिर आपको मजा आएगा कि हां एवरेज में अब कुछ भी आ सकता है, कुछ भी कर सकते हो। प्रश्न संख्या आप आइए 14 पर। एक कक्षा में 10 छात्रों की औसत आयु 20 वर्ष है। एक छात्रा के जाने के पश्चात औसत आयु किस वर्ष हो जाती है जाने वाले की? पहले क्या किया था, किसी के आने पर औसत बढ़ा रहे थे, फिर क्या किया था, अभी अभी आने पर औसत गिर रहा था, अब आना बंद हो गया, अब जाना शुरू हो गया, अब जाने पर औसत बढ़ रहा है, अगले में जाने पर औसत गिरेगा और उसके अगले में आना जाना दोनों चलेगा और बढ़ेगा और फिर घटेगा भी। ऐसे छह मामले हैं। तो जरा देखो, 10 स्टूडेंट है, 10 छात्र है और 10 छात्रों का जो औसत है वो कितना है बताइए, 20 साल। 20 साल। अब क्या हुआ, एक स्टूडेंट, ढंग से समझना, ये आप अटेंशन दो पूरा पूरा, एक एक सेकंड कीमती है। 6 महीने, 8 महीने, साल भर का समय जीवन में ऐसा दीजिए कि दूसरा कुछ समझ में नहीं आए, मजा आ जाए और फिर जिंदगी भर मजे करेंगे। सिलेक्शन लेने के लिए छोटी छोटी चीजों का पता होना चाहिए। एक एग्जांपल मैं बहुत कॉमनली देता हूं क्लासेस में, है ना, कि कोई भी अगर कोई स्पेशलिस्ट है किसी चीज का, कोई डॉक्टर भी हो तो देखते ही पता लगा लेता है क्या समस्या है, नहीं तो लोगों को पता लग जाता है, घंटों लग जाते हैं, कितनी जांच करा लेते हैं तो भी पता नहीं लगता। इधर देखो, एक छात्र जैसे ही गया छोड़ करके, छोड़ के जाते ही जो बच गए बच गए वो 21 साल के हो गए। देखो अब पहले कितने लोग थे, 10, अब कितने लोग हैं, 9। अब जो मैं कहना चाहता हूं वो बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ढंग से सुनना, मजा आ जाएगा और बाद में लिख भी लेना। सुनो ध्यान से, जब भी कोई जाए, वैसे अगर आप पिछले तीन सेशंस देखेंगे, जैसे मैंने कल के सेशन में, कल के सेशन में एक क्वेश्चन लिया था ऐसा कि 35 नंबर थे कुछ और उनका एवरेज था कुछ, पांच नंबर चले गए तो बाकी तीस में क्या बचा। ऐसे कुछ क्वेश्चंस बढ़िया बढ़िया कराए थे, है ना, थे तो इजीली लेकिन कॉन्सेप्ट के लिए बढ़िया थे। तो एक ही बात सुन लो, जब भी कोई जाता है, अब आप उस पे मत लगाओ जो क्वेश्चन जा चुके पुराने दो, उनको छोड़ो, एक साथ एक बार में एक ही क्वेश्चन देखो, फिर आपस में एक साथ लेना। कोई भी जाता है, कोई भी जाता है, एक जना गया, दो जना गया, तीन जने गए, सारे चल जाए। जो जाता है अगर वो उतना ही लेकर जाए, जो जाता है अगर वो उतना ही लेकर जाए जितना उसका हक है, तो जो बाकी बचेंगे उन पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर उसके जाने से, उसके जाने से अगर जो बच गए वो बढ़ गए, तो यानी जाने वाला कम लेकर गया। सोच के देखो, है ना। जैसे देखो इस क्वेश्चन को छोड़ो, मैं फिर एक सवाल पे आता हूं। पांच दोस्त हैं, पांच दोस्तों के पास औसत रूप से पांच पांच लाख रुपए हैं। हो सकता है किसी के पास कम हो, ज्यादा हो, जो भी हो, लेकिन पांच दोस्त हैं, उन्होंने अपने बैंक बैलेंस काउंट किए, घर में कैश काउंट किया, तो पांचों ने कहा साहब मिलकर के हमारे पास पच्चीस लाख रुपए हैं। तो पांचों ने कहा हमारे पास औसत पांच लाख रुपए हैं। इनमें से एक दोस्त, ढंग से सुना मेरी बात को, इनमें से एक दोस्त शहर छोड़ के चला गया। उसने कहा मैं नहीं आऊंगा, और मैं बोले कुछ पैसे भी ले गया मेरे साथ, कुछ ले गया, कितने वो पता नहीं, लेकिन जैसे ही वो गया तो उसने कहा कि तुम अब काउंट कर लो और जो हो वो आपस में बराबर से बांट लो। तो इन्होंने क्या कहा, उसने एक लाइन और जोड़ देता हूं ताकि सवाल जैसा बन जाए। उस एक दोस्त के पांच में से एक के जाते ही ये जो बच गए चार लोग, इनकी जो औसत अब सेविंग है वो पांच लाख से बढ़कर छह लाख हो जाती है। तो क्या हो रहा है आप सोचो, ये चारों दोस्त पहले पांच पांच लाख था, अब छह छह लाख हो गया, तो इनके पास चार लाख कहां से आ गए? वो जो गया उसके जाने से अगर इनका औसत बढ़ गया तो वो कम लेकर गया है, यानी कि वो अपने साथ सिर्फ कितना लेकर गया, एक लाख। और काउंट कर लो, चार दोस्तों में छह लाख के हिसाब से चौबीस लाख और पांच दोस्तों में पांच लाख के हिसाब से पच्चीस लाख, तो पच्चीस माइनस चौबीस वो केवल एक लाख लेकर गया। उल्टा भी हो सकता था, उनके जाते ही इनको लगता हमारा तो औसत चार चार लाख ही रह गया, तो वो अपने पांच लाख तो ले ही गया, साथ में इनके एक एक लाख और ले गया, यानी वो पांच लाख नहीं बल्कि नौ लाख ले गया। यानी कि क्या लाइन मेरी कहने की, जाने से कोई चला जाए तो जितना उसका हक है, जितना उसका हक है उतना लेकर जाए, जितना उसका हक है उतना लेकर जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा बाकियों पर। लेकिन अगर उसके जाने से बाकी लोगों बढ़ गए तो वो कम लेकर गया है, और बाकी लोग घट गए तो वो ज्यादा लेकर गया है, ऐसा है। अब देखो।
ये जो स्थिति है, जो जाने वाला प्रश्न है, यानी कि आउटगोइंग स्टूडेंट, जाने वाला छात्र जो है वो कितने साल का था, वो सवाल है। तो वो कितने साल का था जरा ध्यान दीजिएगा। इस पे आप हमेशा हमेशा एक ही कॉन्सेप्ट लगाएंगे, वो क्या लगाएंगे? सबका हक कितना कितना है? 20-20 साल। अगर जाने वाला 20 साल का होता तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जैसे ही एक जना निकला, जैसे ही एक जना निकला, एक जना गया, बाकी कितने लोग बचे? 9 बच्चे बचे। बाकी कितने बच्चे बचे? 9। उनकी औसत, क्योंकि ये तो ओल्ड group है, ये न्यू group है, सबकी औसत 21-21 साल हो गई, यानी बाकी जो 9 बचे, एक तो चला गया 10 में से, बाकी 9 बचे, उनका एक एक साल बढ़ गया, यानी वो अपने साथ 9 साल कम लेकर गया है, यानी कि जाने वाले की उम्र कितनी है बताइए? सिर्फ 11 साल। और इसी को हम दूसरे एंगल से देखें तो कैसे देखें, जरा देखो, ओल्ड group, इस बार ओल्ड group में अभी भी 10 ही लोग हैं, और ओल्ड group की अगर मैं टोटल एज की बात करूं, अगर ओल्ड group में टोटल एज की बात करूं तो 10 मल्टीप्लाई 20 यानी कितने साल है बताइए? 200 साल। ओल्ड group के 200 साल। अगर मैं न्यू group की बात करूं, अगर मैं न्यू group की बात करूं यानी 9 लोग हैं उसके अंदर, एक चला गया, तो मैं बात करूंगा 9 मल्टीप्लाई क्या बताइए 21, बताइए है कि नहीं, तो 189 इयर्स हो गया। दोनों का डिफरेंस कितना बताइए? 11 साल। लेकिन ये गलत तरीका, लंबा तरीका है, क्योंकि ये कौन सा हुआ? जाने वाले की उम्र, जाने वाले की उम्र, क्योंकि जो पुराने लोग थे वो 10 लोग थे और दसों का औसत 20 साल से टोटल 200 आता है। एक जना छोड़कर चला गया तो 9 बचे, और 9 का किसके हिसाब से 189 आता है, और जो दोनों का डिफरेंस है वो 11 साल है, यानी जाने वाले की उम्र 11 साल है। लेकिन फिर भी मैं एक प्रयास करूंगा इस तरीके पर ज्यादा बल देने का कि जो जा रहा है, आप तो ये देखिए कि उसका हक कितना है, उसका हक है 20। अगर ये 20 का ही होता तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उसके जाने से 10 में से एक चला गया, बचे 9, बाकी जो 9 बचे वो क्या महसूस कर रहे हैं? हम सब एक एक बढ़ गए। अगर हम एक एक बढ़ गए तो वो 9 बच्चों का 9 कहां से आया? हमारा बढ़ गया तो किसी का घट गया, तो हमारे को 9 मिला तो जाने वाला 9 छोड़ गया होगा, यानी कि छोटा गया है, तो 20 माइनस 9 वो 11 साल का है। ये तीसरा केस। अब जरा चौथे केस पर आइए, 15वां प्रश्न, वही 10 छात्र, वही औसत 20 साल, फिर एक जना जा रहा है, लेकिन इस बार औसत बढ़ नहीं रहा बल्कि औसत गिर रहा है। तो क्या हो रहा है जरा देखिए, 10 छात्र यहां पर वही सेम है और वही 20 साल इनकी औसत उम्र भी है, और एक स्टूडेंट यहां से बाहर जा रहा है, लेकिन एक स्टूडेंट के जाने से अब ये औसत बढ़कर नहीं बल्कि घर घटकर 19 हो रहा है। <coughs> ये बच्चे <coughs> सॉरी, ये बच्चे 10 और ये बच्चे 9, मैंने आपको भी क्या समझाया, मैंने आपको यह समझाया कि जो जाने वाला है, जो जाने वाला है उसके लिए आप दिमाग में सिर्फ एक ही चीज सेट कीजिए, क्या? कि जो जाने वाला है उसको कितना हक बनता है, 20 साल। अगर वो 20 साल का हक रखता है, अगर वो 20 साल का हक रखता है तो कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। लेकिन जैसे ही वो गया बाहर, आउट, क्लास छोड़कर गया, 10 बच्चे बैठे, सोचो, विजुअलाइज करो, और दसों की औसत उम्र 20-20 साल है, एक स्टूडेंट खड़ा हुआ और बाहर निकल गया, बाकी बच्चे नो, वो नो कह रहे हैं अब तुम 19-19 के रह गए, और तो तुम 9 का 20-20 से 19-19 हो गया तो 9 साल कहां चला गया, यानी 9 साल वो लेकर चला गया। तो वो जो गया वो 20 तो अपना हक लेकर गया और 9 तुम्हारा लेकर चला गया, तो 20 प्लस 9 उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए, 29 साल। और अगर मैं इसको दूसरे तरह से बात करूं जो गलत तरीका है, तो मैं फिर आपको वही कहूंगा, क्या, ओल्ड group, ओल्ड group में कितने बचाए हुए, 10, उनकी जो टोटल एज है, उनकी जो टोटल एज है वो 10 मल्टीप्लाई 20 यानी कितनी बताइए, 200 साल है। और जो यहां पर न्यू group है, जो न्यू group है वो कितने बच्चों का, 9 बच्चों का है, लेकिन 9 बच्चों की औसत उम्र 19 के हिसाब से 171 होगी, तो दोनों का डिफरेंस कितना है बताइए, 29 साल। क्योंकि आपको मालूम है ये 10 में से ही तो एक निकल कर गया है, तो 10 की टोटल 200 है, 9 की टोटल 171 है। लेकिन मैं आपको बार बार क्या समझा रहा हूं, ये तो आसान डेटा है, अगर टफ होगा तो टोटल करने में तकलीफ आएगी और करना सही तरीका है भी नहीं, है ना। ये कंपटीशन एग्जाम है और कंपटीशन एग्जाम में वही विजयी साबित होंगे जिनको कोई भी काम को सही समय पर करना आएगा। कम समय लगना चाहिए और एक्यूरेसी भी मेंटेन रहनी चाहिए। तो यहां पर मैंने क्या कहा, 10 बच्चे 20 साल औसत उम्र, एक निकल गया, जाते ही 19 रह गया। अब 19 की बात करूं अगर मैं, तो अगर वो जो गया वो अगर 20 का होता तो कोई फर्क नहीं पड़ता, बट उसके जाते ही वो तो गया, बाकी जो 9 बच्चे बच गए वो सब अपने आप को एक एक छोटा महसूस कर रहे हैं, तो बाकी जो 9 बच गए उनके 9 साल कहां गए, वो लेकर चला गया। तो यहां पर ये क्या होगा बताइए, 29 साल जाने वाले की उम्र होगी। ये चौथा केस। पांचवा केस देखिएगा, दो केस और करेंगे आज हम, ये जरूरी है, 6 केस एक साथ करना जरूरी है, रिलेटेड है। और ये पांचवें और छठे तो शानदार केस है क्योंकि इसमें आना भी होगा और जाना भी होगा। अब जरा देखिएगा, एक कक्षा के 10 छात्रों की औसत आयु 20 साल है, हरि उस कक्षा में शामिल होता है। उसी समय गोपाल जिसकी उम्र 32 वर्ष है छोड़कर चला जाता है। अब कक्षा की औसत उम्र 21 वर्ष होती है, तो हरि की उम्र बताइए जरा देखिएगा। 10 छात्र हैं, जो 10 छात्र हैं उनकी औसत उम्र कितनी है, 20 वर्ष। सेम वही सवाल, मैंने डेटा चेंज किया ही नहीं है। हरि, हरि जो है वो क्या हो रहा है, हरि उस कक्षा में शामिल हो रहा है, मैंने प्लस लगाया मतलब शामिल हो रहा है। हरि उस कक्षा में शामिल होता है। उसी समय गोपाल, उसी समय जो गोपाल है वो क्या कर रहा है? गोपाल जिसकी उम्र बत्तीस साल है वो छोड़कर जा रहा है, माइनस मतलब छोड़ के जा रहा है। और गोपाल की उम्र भी पता है कितनी बताइए, बत्तीस साल। और अब कक्षा में औसत उम्र इक्कीस वर्ष हो जाती है। एक बात बताइए, अभी एक स्टूडेंट आ रहा है और एक ही छोड़कर जा रहा है, तो इसका मतलब अभी भी जो बच्चों की संख्या है वो तो दस की दस मेंटेन है, और वो कितना है बताइए, इक्कीस वर्ष इनकी औसत हो रही है। तो हरि की आयु कितनी है ये आपसे पूछा जा रहा है। This is question mark, ये हमारे सामने प्रश्न है। अगर आप थोड़ा दिमाग लगाएं तो इसका उत्तर महज महज दो से तीन सेकंड पढ़ने के साथ ही दिया जा सकता है। कैसे, जरा बोर्ड पे देखो, सब लोग अटेंशन देना बहुत ज्यादा ध्यान से। अगर मेरी बात ढंग से समझेंगे तो बस अभी सुन लो पॉज करके, पॉज मतलब आपका राइटिंग पॉज करके, पेन डाउन करो, लिखना नहीं, सुनो। देखो कितने बच्चे थे पहले, दस, उनकी उनकी औसत उम्र कितनी थी, बीस साल। तो इधर मैं आपसे बात करूं, इनकी टोटल उम्र कितनी हुआ करेगी, दो सौ साल। भाई दस बच्चे थे जिनकी औसत उम्र बीस साल थी, तो टोटल उम्र दो सौ साल हुआ करती होगी। अब अब आपने कहा सर टोटल कर लिया ना आपने, अरे नहीं टोटल नहीं, एक बार समझा रहा हूं, फिर बिना टोटल के ही बताता हूं, दोनों बातें बताऊंगा, पहले ढंग से सुनो। अब कितने बच्चे हैं, हरि आया कितने साल का, वही तो सवाल है, वही तो पूछ रहा है वो। लेकिन जैसे ही हरि आया तो गोपाल इसको पसंद नहीं करता, गोपाल तुरंत निकल लिया, और गोपाल की उम्र बत्तीस साल है, ये पता लग गया। तो मैं ये कह सकता हूं क्या कि यहां पर दो बच्चों का आपस में एक्सचेंज हो रहा है, एक्सचेंज। इस एक्सचेंज का रिजल्ट क्या हुआ, एक आया एक गया, बच्चे पहले भी दस अभी भी दस, लेकिन इन दस बच्चों की औसत उम्र जो बीस साल हुआ करती थी अब औसत उम्र इक्कीस साल हो गई। जरा देखिए, पहले टोटल दो सौ हुआ करता था, अब टोटल दो सौ दस हो गया। तो क्या मैं यह कह सकता हूं बच्चे पहले भी दस, नौ शक्लें तो वही है, नौ शक्लें तो वही है, कौन सी शक्ल चेंज हुई? दस में से सिर्फ गोपाल बदल गया हरि से, एक गया और एक आया, बाकी नौ ऐसे कैसे हैं? तो नौ ने कुछ नहीं किया, नौ की उम्र वही है, जो कुछ चेंज आएगा वो इस दसवें की वजह से आएगा। तो मैं यहां बात करूं कि दस बच्चों का टोटल दो सौ था, अभी भी दस बच्चों का टोटल दो सौ दस है। तो मैं क्या यह कह सकता हूं कि दो लोगों के आपस में, ढंग से सुनिएगा और बाद में वीडियो पॉज करके लिखना इस लाइन को, दो लोगों के, क्योंकि मैं लिखूंगा तो टाइम लग जाएगा ना, क्या जरूरत है, मैं बोल रहा हूं ना, अब बाद में लिख लेना। दो लोगों के आपस में एक दूसरे से बदले जाने पर, after exchanging two persons with each other, the total age of the group is increased by ten. It does mean the age of the incoming person must be ten years more than the outgoing person.
दो लोगों के आपस में बदले जाने पर समूह की कुल आयु में दस वर्ष का फर्क पड़ रहा है, बढ़ रही है। सिर्फ दो ही तो बदल रहे हैं, इसका मतलब दस साल कैसे बड़े होंगे? यानी कि जो जाने वाला है उसकी तुलना में आने वाला दस साल बड़ा है। सोच के देखो, जितने का कोई जाए उतना का ही कोई आ जाए, कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा। लेकिन दस साल बढ़ रहा है तो जाने वाला अगर बत्तीस का है तो आने वाला बयालीस का होना चाहिए, होना चाहिए। यही आंसर होगा बयालीस। और अगर मैं आने वाला बता देता तो मैं बोलता आने वाला पचास साल का है तो मैं कहता जाने वाला चालीस साल का है। कोई कहे जाने वाला तेईस साल का है तो आने वाला तैंतीस साल का है। यानी अगर आने वाले का पता है तो जाने वाला दस साल छोटा होगा, जाने वाले का पता है तो आने वाला दस साल बड़ा होगा। क्यों बड़ा होगा? मैं यहां पर टोटल नहीं लिख रहा दोबारा से। अच्छा, बिना टोटल कर रहे हैं तो कैसे करें वो जरा देखना। एक बात बताओ, दस बच्चे थे औसत बीस साल था, दस बच्चे थे औसत इक्कीस साल था। कल भी मैंने खूब समझाया था कि दोनों के औसत में एक का फर्क है, बीस और इक्कीस। कल सवाल थे ऐसे हमारे पास कई सारे, Monday Tuesday Wednesday, Tuesday Wednesday Thursday average निकालने मैंने बताया था आपको। कल का सेशन देखो, ये बीस है ये इक्कीस है, औसत में कितना अंतर है? एक, और औसत कितनी चीजों का? दस। तो इसमें दो सौ और दो सौ दस की जरूरत नहीं है। अगर औसत में अंतर एक है और औसत दस चीजों का है तो टोटल में अंतर निश्चित रूप से दस होगा। और मुझे टोटल में अंतर चाहिए था, और टोटल में अंतर से मुझे क्या समझ में आ रहा है कि चूंकि ये औसत बढ़ रहा है एक्सचेंज की वजह से, यानी आने वाला बड़ा है जाने वाला छोटा है। उम्मीद है मेरी बात को समझ पा रहे हैं। आज का आखिरी प्रश्न देखिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट सेम प्रश्न है, थोड़ा सा चेंज। क्या दस छात्र वही बीस साल, रोहन उस कक्षा में शामिल होता है, उसी समय मोहन जिसकी उम्र अड़तीस वर्ष है छोड़कर चला जाता है, और अब कक्षा की औसत उम्र उन्नीस वर्ष हो जाती है। आप समझ सकते हैं, एक गया, रोहन उस कक्षा में आया और मोहन उस कक्षा से छोड़कर चला गया। यह मैं वर्बली करूंगा, कुछ नहीं लिखने वाला, आप खुद समझदार हो, मेरी बात को समझो। हुआ क्या, पहले भी दस बच्चे थे, अभी भी दस बच्चे हैं। क्यों? क्योंकि रोहन तो उस क्लास में आ रहा है, Rohan is joining the class, at the same time Mohan is leaving the class. अरे मोहन की उम्र कितनी उसको छोड़ो, वो बाद में बात करेंगे, लेकिन मुझे इतना सा बता दो, क्या बच्चों की संख्या दस थी, अभी भी दस है? हां, पहले भी दस थी, अभी भी दस है। पहले एवरेज कितना था? बीस, यानी कि टोटल दो सौ। अब एवरेज कितना है? उन्नीस, यानी कि टोटल एक सौ नब्बे। यानी कि दो लोगों के आपस में बदले जाने पर समूह की टोटल उम्र दस वर्ष कम हो रही है। कम कम कम, एक जना गया एक आया और दस साल कम हो गई। कम कब होती है? जितने का कोई जाए उतना का आ जाए तो हिसाब बराबर। अरे कम तो तब होती है जब ज्यादा तो चल जाए और आए कम, तभी तो घाटा होता है। यानी आने वाला छोटा है और जाने वाला बड़ा है। किसका पता है?
मोहन जिसकी उम्र 38 वर्ष है छोड़कर चला गया, तो जो छोड़कर चला गया अगर वो 38 साल का है तो वो छोड़ के जाने वाला बड़ा है, तो आने वाला उससे 10 साल छोटा होना चाहिए, यानी 38 माइनस 10 यानी कि वो 28 साल का होना चाहिए। ऑप्शन नंबर क्या होगा बताइए? First is the right answer. और यूं हम टोटल ना करें तो औसत पहले 20 था, अब औसत 19 है। औसत में अंतर एक का है और औसत 10 चीजों का है, 10 लोगों का है। तो अगर औसत में अंतर एक है और औसत 10 लोगों का है तो टोटल में अंतर 10 आएगा। और हम ये देख रहे हैं कि पहले टोटल 200 होता था, अब टोटल 190 हो रहा है, तो यानी कि 10 का घाटा हो रहा है। तो जो छोड़कर जा रहा है वो 38 साल का है, तो जो आ रहा है वो क्या होगा बताइए? वो अगर 38 का होता तो ये 200 का 200 बनता, बट 10 का घाटा है, तो जाने वाला बड़ा होगा, आने वाला छोटा होगा। और अगर ये 210 होता तो उल्टा होना चाहिए। उम्मीद है मेरी बात को आप समझ पा रहे हैं। ये छह पॉइंट्स को मैं छह आपको नोट्स भी डलवा सकता था, फॉर्मूले लिखवा सकता था, बट क्या जरूरत है हम इतने फॉर्मूले याद करें। आप तो इनको बार बार रिवाइज करो, अपने हिसाब से नोट करो, और फिर मैं जब बहुत अच्छे अच्छे एडवांस लेवल के क्वेश्चंस कराऊंगा तो ये चीजें आपको और अच्छे से क्लियर हो पाएंगी। छह बातें बताई, किसी के आने पर औसत का बढ़ना, दूसरी किसी के आने पर औसत का गिरना, ये किसी का मतलब ग्रुप भी आ सकता है, तीसरी किसी के जाने पर औसत का बढ़ना, चौथा जाने पर औसत का गिरना, पांचवा आने जाने दोनों पर औसत का बढ़ना, छठी आने जाने दोनों पर औसत का गिरना। ये छह चीजें हमारे पास हैं और इन छह चीजों को लेकर के हम बात कर सकते हैं। प्रश्न मैंने ज्यादा लिए थे बट आज मैं इतना ही ले पाऊंगा। मेरी आपसे रिक्वेस्ट थी कुछ दिनों के लिए आप मुझे अलाउ कीजिएगा, मैं सेशंस बहुत बड़े नहीं ले सकता अभी, for a few days only. उसके बाद भले ही हम लाइव क्लास दो दो घंटा लेंगे, मेरा प्रॉमिस है, बट थोड़ा सा मेरे को आप समय दीजिए। पिछले दिनों में जो मेंटल ट्रोमा रहा है वो अभी थोड़ा सा मुझे समय लगेगा, you can understand. मैंने पहले भी बताया था क्या सिचुएशंस रही है ना। अगर बात करें कि, आ, फैमिली ग्राउंड्स पर, तो थोड़ा सा अपन कोशिश करेंगे। आपको ये चीजें अच्छी लगती हैं तो आपको इनको वाइड स्प्रेड करना चाहिए ताकि ज्यादातर बच्चों को इन सेशंस का फायदा मिल सके। नए हैं आप लोग तो बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल हैं, उनको देखो, जज करो और खुद फैसला करो कि ये चैनल आपके जो, अ, सक्सेस है उसमें कितना जबरदस्त कंट्रीब्यूट करने वाला है। और अगर ऐसा है तो नए लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू वेरी मच।